हेलो फ्रेंड में हुशंजे और आप देख रहे हो MSR GAMING तो आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि अगर आपको ख्लोज़ फैट करने हो पॉंचिंग की में तो आप पॉंचिंगे में क्लोज़ बाइट कैसे कर सकते हो अगर पॉंचिंगे में नहीं तो किदर भी आपको ख्ल क्लोज़ फैट में आप भी वीन होंगे और जैसे आप क्लोज़ फैट शीख जाएंगे तो आपको बबजी खिलने में बहुत ज्यादा मज़ा आने वाला है तो चलिए मैं आपको लेजा तो हूँ ट्रेनिंग रूम में और मैं दिखा जाता हूँ तो हमारा पहला पॉंट ह क्लोज़ फैट करने जाओ तो आप ध्यान रखो कि आपका एलमेट लेवर 2 या लेवर 3 का हो जैसे आप लेवर 3 का होता है अगर आपका लेवर 1 का एलमेट और लेवर 1 का वेस्ट है तो आपको ज्यादा प्रोटेक नहीं कर पाएंगा बिट सामने वाला आपको शिंपल सी हिए अगए पोट यापकर मार सकता है इसलिए इसना आपको ध्यान देना है ज्रखिए आप लेने जाओ तो लेवर 2 य वेस्ट लेवर 1 को होती है तो में दूसरा पॉंट अपश्यार का पी आउन давata- उसकी वज़े से उसकी गोले हमारे एड पर तो आ जाते पर सामने वाला नहीं मरता तो आपको मैं सिंपली चार गण के रिकेमेंट करूंदा एक तो है M416 दूसरी है तो आपको सिंपली इस चार गण को भी सबसे ज्यादा रखना चाहिए जब भी आप क्लोस फैंट में जाओ अगर आपको ड्रोप में से जो भी गण मिले बहुत तो सबसे बढ़िया होती है पड़ आपको लूट करने के समय आपको इन 500 गण का ध्यान रखना है जैसी है हमारी डीपी है एम फोर सिक्स है जैसे जो रिक्वल कम होती है और उसके सामने वाला के सिंपल हेड़ पर ही आपके गोले आनी जाए तो हमारा तीसरा पॉइंट है टीटीपी एंड प्रीफायर इसका मतलब क्या है तो इसका मतलब है आप मान लेजिए कि यह हमारा एनिमी उसके प आपको यहां से आपको प्रीफायर करके चलना है तभी आपको उसके माइन को भी बन लेना है वह डिएस नहीं के वह प्रो खिलोड़ी नूब खिलाड़ी ईससा तो कभी मत सुनने के इधर से सीम्पल इसने बहर सोब बहर चाहर तो आपको क्या करना है आपको ध्यान दखना मिलन तो आप इधर जा है उटाने आपको तुर्स किया है है उसका मतलब को ध्यान लखने करका यह हमारा प्रोशयर है तो आपको ऑफ बन्दा दीखें वहावर रहा तो आपका क्रोशोर उसके एड पर ही होना चाहिए जब भी आप किल करने जाओ अप जैक सकते हों कि हमारा क्रोशयर एड पर ही रहेगा क्योंकि प्रो खिलाट जब भी आप जिदर भी गण आपकी बले गीदर भी वह बट आपका प्रोश एर उसके हेड पर ही होने चाहिए क्योंकि एड पर होंगा तो उसके डेमेज बहुत ज्यादा होंगा अगर आप स्क्रोप भी यूज़ करना चाहते हैं तो दो का स्क्रोप रखे इस प्रोप में हमेशा दो या तिन का स्क्रोप रखे चार शिक्स आठका स्कॉप गभी मतनफ रखिए क्योंकि वह क्लोज फैट में काम नहीं आते हैं अब देख सक स्क्रोप रखे हो को सिंपल ही ध्यान रख रहा है हमारा क्रोशियर उसके हेड़ पर ही हो पांत्मा पॉइंट है क्राव जम प्रॉंट जब यह आपको इदर आप मान लेजिए को यह बंदा हमारा हमारी एनिमी को किल करता तो आपको सिंपल ऐसे जूख जाना है ऐसे जूख तो सब्सक्राइब आपको सामने वाला किल हो जाएंगा तो आपको प्रोण हो जाना है जहम कुनना है जैसे आपको ट्राय करकर रखना है अगर आपको यह वीडियो क्लोश पाइट की अच्छी लगी हो तो हमें सिंपली कॉमेंट करके बता दीजिए और आपको पर फिंगल आपको नेक्स्ट वीडियो में तब तब के लिए बाई बाई जाहिन गुडबाई